Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम एक बार फिर से बात करेंगे BharatPe और Ashneer Grover के विवाद के बारे में। इसमें अब Ashneer Grover ने जो BharatPe के बोर्ड चेयरमैन है Rajnish Kumar जी, इनके ऊपर अटैक करते हुए बोला है कि इनको पिछले साल जो Ashneer Grover ने हायर किया था वो इनकी सबसे बड़ी गलती थी। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई Ashneer Grover और Rajnish Kumar कौन है, तो Ashneer Grover BharatPe जो कि एक fintech कंपनी है भारत की, इसके फॉर्मर को-फाउंडर और managing director हैं। इन्होंने 2018 में Shashvat Nakrani और Bhavik Koladiya के साथ मिलकर के BharatPe को को-फाउंड किया था और जनवरी 2022 में इनका BharatPe के साथ थोड़ा सा इशू हो गया था, जिसकी वजह से इन्होंने मार्च 2022 में BharatPe से रिजाइन कर दिया था और कंपनी के बोर्ड को भी छोड़ दिया था। इसके अलावा सोनी पे जो एक reality TV शो आता है Shark Tank India, उसका जो सीजन वन था उसमें भी ये एज एन investor अपीयर हुए थे और उसी शो के बाद ये काफी ज्यादा पॉपुलर हो गए थे क्योंकि ये अपनी अपफ्रंट फीडबैक के लिए जाने जाते थे। काफी सारे जैसे Doglapan वगैरह डायलॉग यूज करते थे, जिसकी वजह से लोग इन्हें काफी पसंद भी करने लगे थे और कुछ लोग इनसे नफरत भी करने लगे थे क्योंकि ये काफी ज्यादा बुरा भी बोल जाते थे कई बार जो नए एंटरप्रेन्योर हैं उनको। और वहीं पे अगर Rajnish Kumar जी की बात की जाए तो ये एक Indian banker हैं। ये कई दशकों तक, लगभग 40 साल इन्होंने State Bank of India में काम किया। 1980 में एज ए प्रोबेशनरी ऑफिसर इन्होंने SBI को ज्वाइन किया था और फाइनली ये पिछले साल 2021 में SBI के चेयरमैन के पद से रिजाइन हुए हैं। और जब ये इन्होंने SBI का चेयरमैन पद छोड़ा था तो उसके बाद BharatPe ने इन्हें अपने बोर्ड पे हायर कर लिया था October 2021 में। आप ये उस टाइम का आर्टिकल देख सकते हैं कि BharatPe appoints former SBI chairman Rajnish Kumar as its chairman. और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Ashneer Grover ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक लेटेस्ट पोस्ट किया है Rajnish Kumar के अगेंस्ट। वहां पे इन्होंने इसके इनके ऊपर अटैक किया है और ये बोला है कि भाई जो Rajnish Kumar को इन्होंने 2021 में हायर किया था ये इनकी सबसे बड़ी गलती थी। और उन्होंने कहा है कि इसका रीजन ये नहीं है कि जो इनके साथ हुआ है, इनको BharatPe से निकाला गया, बोर्ड से भी इनको छूटना पड़ा, इनकी वाइफ को भी BharatPe से निकाला गया, लेकिन इन सब के अलावा इन्होंने डेटा जो है उसको ओवरलो ओवरलुक किया, यानी कि डेटा को इग्नोर किया था जब SBI के चेयरमैन Rajnish Kumar को हायर किया था। उनका कहना है कि उनका जो टेन्योर था एज ए सीएमडी जो Rajnish Kumar थे SBI के, तो उस टाइम पे SBI का शेयर 25 परसेंट तीन साल में गिरा था। ये दो रुपए से गिर करके 192 रुपीज हो गया था, जो कि 8 बिलियन का वैल्यू डिस्ट्रक्शन था। और जैसे ही इन्होंने छोड़ा उसके बाद SBI का शेयर 200% बढ़ करके 570 रुपए हो गया है। तो इन्होंने साथ में ये भी बोला है कि डेटा इज नेवर दोगला, मतलब कि Doglapan दिखाता नहीं है डेटा। तो इस तरह से इन्होंने डेटा को लेकर के उनके ऊपर अटैक किया है। हालांकि Rajnish Kumar जी से भी काफी बार सवाल पूछे जाते थे कि भाई आपने इतना कुछ किया SBI के लिए, लेकिन उसका शेयर कभी नहीं भागा और उनके छोड़ते ही ये शेयर भागा था। तो वो भी बोलते थे कि मुझे नहीं पता कि शेयर क्यों नहीं भाग रहा, बाकी मेरी तरफ से कोई इसमें कमी नहीं रही है काम में। तो ये इनका जो शेयर परफॉर्म नहीं किया था SBI का, तो वो इनके ऊपर एक काफी ज्यादा क्वेश्चन रेस करता है Rajnish Kumar की ओवरऑल परफॉर्मेंस पे। हालांकि जब अक्टूबर 2021 में Ashneer Grover ने इनकी अनाउंसमेंट अनाउंस की थी कि भाई ये Rajnish Kumar जी इनके बोर्ड पे एज ए Chairman ज्वाइन कर रहे हैं, तो इन्होंने बोला था कि भाई ये ग्रेट वैलिडेशन और प्राइड है कंपनी के लिए और ये इनकी गाइडेंस से आने वाले टाइम में जो BharatPe है उसको नई ऊंचाइयों तक पहुंचाएंगे। और अब अगर बात की जाए कि भाई सडनली Ashneer Grover Rajnish Kumar पे क्यों अटैक कर रहे हैं, हालांकि इन्होंने फरवरी 2022 में भी Rajnish Kumar पे अटैक किया था कि भाई जो इनकी लड़ाई चल रही थी BharatPe के साथ, उस टाइम पे Rajnish Kumar ने बायस्ड फेवर दिया था BharatPe को और इनका सपोर्ट नहीं किया था। और लेकिन अब जो इन्होंने Rajnish Kumar पे अटैक किया उसका रीजन ये है कि 8 दिसंबर को BharatPe ने एक केस फाइल किया है Rajnish Kumar, Ashneer Grover, इनकी वाइफ और इनके फैमिली मेंबर्स पे, और इनसे 88 करोड़ रुपए के डैमेजेस मांगे हैं, क्योंकि इनके ऊपर आरोप है कि इन्होंने जब ये BharatPe में थे तो फंड्स का मिसअप्रोप्रिएशन किया था। इस टॉपिक पे मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, वो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, वहां पे पूरा इसका 88 करोड़ का जो ब्रेकअप है वो प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा BharatPe ने एक आर्बिट्रेशन भी सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर में फाइल किया है और इनके जो 1.4% जो हिस्सेदारी है अनवेस्टेड शेयर्स हैं, यानी कि इनको अभी मिले नहीं है, एक माइलस्टोन के बाद मिलने थे, उनको भी वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर ये ऐसा होता है तो इनको लगभग 300 से 400 करोड़ रुपए का नुकसान हो जाएगा Ashneer Grover को। और साथ साथ में इनके जो BharatPe का co-founder का टाइटल ये यूज करते हैं उसको भी रोकने के लिए इन्होंने ये आर्बिट्रेशन फाइल किया हुआ है। तो इसको लेकर के हालांकि ये बड़ी हैरानी की बात है कि इन सब के अलावा जो BharatPe है उन्होंने ये भी बोला था दिल्ली हाई कोर्ट को कि भाई आ, जो ये Ashneer Grover और इनकी वाइफ हैं ये बहुत सारे जो बुरे कमेंट कर रहे हैं BharatPe के अगेंस्ट और उनकी जो रेपुटेशन है उनको खराब कर रहे हैं, तो इनको उन कमेंट्स से करने से रोका जाए और इन्होंने जो पहले भी कमेंट्स कर रखे हैं उसके उसको भी रिमूव किया जाए। लेकिन उनको तो छोड़ो, इन्होंने अभी के लिए तो नए नए कमेंट करना शुरू कर दिया है। और ये पहला नहीं है कि Rajnish Kumar पे इन्होंने कमेंट किया, इससे पहले भी इन्होंने अभी पिछले वीक जो इनके सीईओ हैं BharatPe के आजकल सुहेल समीर, ये व्यक्ति हैं वो, आ, इनके ऊपर भी आ, एक ट्वीट किया था और उन्होंने बोला था जैसे सुहेल के लिए कि भाई बहुत ऐश कर ली, अश्नीर ने जो फंड रेज किया था उससे हमने ऑस्ट्रेलिया में लड़कियां घुमा ली, क्योंकि ये एक फोटो इन्होंने शेयर करी थी, ये ऑस्ट्रेलिया में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो रहा था तो उसकी फोटो थी, तो उसको लेकर के इन्होंने ताना कसा था उनके ऊपर। और साथ में उन्होंने बोला था लेकिन हम फिर भी नल्ले हैं, hiring, product, tech, unity bank, PA licence, market share कुछ भी मूव नहीं हो रहा कंपनी में जब से Ashneer Grover छोड़ के गए हैं, तो क्या करेंगे। तो फिर इन्होंने बोला था कि जो सुमित जनरल काउंसिल हैं, लीगल एडवाइजर हैं ये व्यक्ति, आ, ये इसके जवाब में बोल रहे हैं कि Ashneer Grover पे केस करेंगे, केस करेंगे। तो इस तरह से ये अभी बिल्कुल भी मान नहीं रहे हैं। हालांकि दिल्ली हाई कोर्ट ने इनको दो वीक का टाइम दिया था जवाब देने के लिए। इनकी जो नेक्स्ट हियरिंग है वो नाइन्थ जनवरी को है, तो उसमें देखना होगा कि दिल्ली हाई कोर्ट क्या बोलता है। बट अभी के लिए तो Ashneer Grover डेफिनेटली चुप नहीं हो रहे हैं और ये लगातार ट्वीट करके BharatPe पे अपना गुस्सा दिखा रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.